तो आज आपने सुनाओगा कि इस fighter plane ने अपनी आखरी उडान आज भरी है और आज से ये सेना से बाहर हो जाएगा तो इस MiG-27 ने कारगिल युद्ध में बड़ा ही एहम रोल नेभाया था precision bombing की थी और इसी लिए जो है इसका नाम बहादूर पड़ा था अब एक प्रशनों लोगों के मन मोट रहा है कि ये plane जो है इतना जादा पुराना तो नहीं है 1985 में हमने इसको इंडेक्ट किया था इसको compare करें अगर हम MiG-21 से वो तो 1965 के जबाने के हैं तो जब हम इसको retire कर रहे हैं तो MiG-21 को क्यों नहीं कर रहे हैं ये सवाल खड़ा हो रहा है इसी का जवाब जो है आज हम जानेंगे तो MiG-27 जो है इसका maintenance cost जो है बहुत ही जादा है और ये एक ऐसा fighter plane है जिसमें swing wing technology है अब ये swing wing technology क्या होती है ये वो चीज होती है कि हवा में ही जो है plane अपने wings का आकार जो है वो बदल लेता है तो यहाँ जैसे आप picture में देख रहे हैं दोनों एक ही plane है एक जगे जो है इसके punk फैले हुए है एक जगे सिकड़े हुए है तो यही चीज जो है make 27 में होती है आके रखें तो take off और landing जो है जल्दी हो जाती है इसलिए इसका इसका इस्तमाल के जाता है तो cold wars के समय जो है इस चीज का बनाया गया था क्योंकि उस समय जो है इस चीज की जो है जरूरत महसूस हुई थी तो यह जो है इसकी बात हो जाती है अब यह जो swing wing technology है इसमें बहुत सारे movable parts होते हैं जितने जादा movable parts होते हैं उतना महंगा maintenance हो जाता है उतना ही सिरदर्द हो जाता है तो यह एक बड़ी सी problem इसके साथ है अब इसको क्यों retire कर रहे हैं 1985 से जो है अमने इंडेक्ट किया थ maintenance cost बहुत हाई है crash rate इसका सबसे जादा है spare parts supply की बहुत भारी किलत है दुनिया में कोई air force इसको operate नहीं कर रही है और इसली जो है company's के parts भी बना नहीं रही है सिर्फ भारत जो है इसको operate टर रहा है हमारे लावा स्रिलंका ने लिया था 6 plane लिये थे उनके भी पूरे के पूरे crash हो गया तो उन्हें भी मजा नहीं आया उन्होंने भी retire कर दिया तो हमने भी इसको कर रहे है और हमारे पास जो है इसके replacement मौजूद है तो ये plane की खास बात ये थी कि ये काफी low level पे उडान भर सकता था और bombing कर सकता था accurately अब ये चीज उसके जमाने में तो एक advantage थी लेकिन आज के जमाने में ऐसी technology आ गई है कि आपको precision bombing करने के लिए नीचे उडान भरने की जरूवत नहीं है आप उपर से भी कर सकते हैं तो laser guidance, GPS guidance और बहुत तरह के guidance system आ गया है जिसके करण जो है बहुत उचाई से भी जो है आप नीचे बिलकुल accurate bombing कर सकते हैं तो अब जो है जो हमारे पास ऐसे plane हो जाते हैं जो कि इसका काम कर सकता है तो जब हमारे पास अच्छा replacement है तो फिर क्यों हम जो है ऐसे plane को लाएं जिसका maintenance बहुत ज़ादा है जिसमें जोकिम बहुत ज़ादा है crash rate बहुत ज़ादा है तो इसलिए हम उसको retire कर रहे हैं और काफी ज़ादा संख अब आज के समय में अगर हम इसको रिटायर कर दें तो हमें 360 दूसरे प्लेन भी चाहिए जो हमारे पास आज के समय में नहीं है इसलिए हम इसको रिपलेस अभी नहीं कर सकते तो इसको रिपलेस हम तब करेंगे जब तेजस जो है सफीशन्ट नंबर में बन जाएगा अविलिबल हो जाएगा तो आज के समय में इंदुस्ताय नेरोनाटिक्स जो है 10-12 तेजस ही बना पा रहा है जबकि बनाना चाहिए उसको 20-30 तो जब ये रेट सफीशन्ट हो जाएगा हमारे पास 150 ऐसे हो जाएगे तो हम इसको हटा देंगे इसकी जगे तेजस आ जाएगा तो ये रही आज की बात इस पर आप अपने कमेंट्स रखिए फिर मिलते हैं जैहन